Everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend and today we are going to start the exercise on time. आज बेटा मैं आपको टाइम से रिलेटेड एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करवाऊंगी। इससे जो हमारी फर्स्ट वीडियो थी उसमें हम टाइम के बेसिक कंसेप्ट के बारे में सीख चुके हैं और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज इसके बेस पर। तो स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। अब देखिए ये एक एक्सरसाइज ली हमने। Write the time shown by clock in both symbols and words. हमें सिंबल्स और वर्ड्स में क्या राइट करना है, टाइम राइट करना है। अब देखो बेटा, ये जो बड़ी सुई है ये किस पर है, ट्वेल्व पर, और ये किस पर है, थ्री पर। छोटी जो ये आवर हैंड बोलते हैं छोटी वाली को, और बड़ी वाली क्या होती है, मिनट हैंड। तो इसका मतलब थ्री कंप्लीट बज चुके। जब मिनट हैंड ट्वेल्व पर आ जाती है तो उतने कंप्लीट बज जाते हैं कितने जिस पर हमारी आवर हैंड होती है। तो इसको लिख दो थ्री ओ क्लॉक। क्या लिख दो, three o'clock. Three o'clock लिख दिए, या इसको लिख सकते हैं हम थ्री दो डॉट लगा के जीरो जीरो थ्री कंप्लीट बज गए। ठीक है बेटा। अब देखो जो ये है आवर हैंड है, ये किस पर, ये आवर हैंड है, ये किससे है, नाइन से ऊपर है। मिनट हैंड किस पर है, सिक्स पर है। तो फाइव की टेबल कहाँ तक पढ़ेंगे, सिक्स तक। तो फाइव सिक्स से कितना होता है, थर्टी। तो थर्टी मिनट पास्ट होते हैं, पास्ट हो गए हैं नाइन बज के। तो क्या लिख देंगे, thirty minutes past, thirty minutes past कितने, नाइन। ठीक है बेटा, ये लिख सकते हैं, या आप ऐसे लिख सकते हैं नाइन दो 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 डॉट लगा दिए और फिर नाइन थर्टी हो गए। सी पार्ट, अब सी पार्ट में देखिए है, इसमें टेन से थोड़ी सी ऊपर है, कौन सी, आवर हैंड, ये क्या है, मिनट हैंड। तो फाइव की टेबल कहाँ तक पढ़ेंगे, फिफ्टीन तक। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो fifteen minutes past, fifteen minute past और कितने बज गए, दस बज गए। तो कितने हो गए, टेन। या हम लिख सकते हैं टेन और ये दो डॉट लगाए, टेन दो डॉट लगाए और ये फिफ्टीन, तो कितना हो जाएगा, टेन फिफ्टीन। ठीक है बेटा। अच्छा, अब इसको क्या लिख सकते हैं हम, देखो ये नाइन कंप्लीट तो बजे नहीं है, और ये मिनट हैंड भी इसी पर है और आवर हैंड भी इसी पर है। तो नाइन पर है मिनट हैंड, तो एट की टेबल कहाँ तक पढ़ेंगे, नाइन तक। और ए सॉरी फाइव की टेबल कहाँ तक पढ़ेंगे बेटा, नाइन तक। फाइव नाइन जा कितना होता है, फोर्टी फाइव। तो forty five minutes past, forty five minute past कितने बज गए, एट बज गए। या हम लिख सकते हैं एट और दो डॉट लगा दिए, कितने हो जाएंगे, फोर्टी फाइव। ठीक है, तो इस तरह से हमने इन जो फ़र्स्ट क्वेश्चन था, उसमें टाइम को हमने वर्ड्स में भी लिखा और सिंबल में भी, ठीक है? अब second look at the figure of clock and write down the time shown by it in three different ways in your notebook कहता है कि भाई इसको थ्री डिफरेंट वे में लिखना है टाइम को किस तरह से जो क्लॉक में हमें दिया गया है। ए पार्ट से स्टार्ट कर देते हैं। अब देखो, इसमें क्या है, ये नाइन बज के कितने मिनट हो गए हैं? थर्टी फाइव हो गए, क्योंकि फाइव सेवन से कितना होता है? थर्टी फाइव होते हैं बेटा। तो ये कितना हो जाएगा? नाइन और थर्टी फाइव। ये सिंपली हम ऐसे लिख दिया, नाइन थर्टी फाइव। जहाँ पर आवर हैंड है वहाँ तक फाइव की टेबल पढ़ेंगे तो फाइव सेवन से कितना होता है? थर्टी फाइव। तो नाइन बज के कितने मिनट हो गए? थर्टी फाइव। ठीक है, या आप इसको लिख सकते हैं जैसे हमने फ़र्स्ट क्वेश्चन में किया था, thirty five minutes past nine, thirty five minutes past nine, nine बज के कितने मिनट हो गए हैं? थर्टी फाइव। ठीक है, तो इसको क्या लिख सकते हैं? Thirty five minutes past nine. या हम इसको यू भी कह सकते हैं, देखो थर्टी फाइव हो लिए और ये टेन बजने में कितने मिनट है? देखो फाइव टेन टेन फिफ्टीन और ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव। या हम लिख सकते हैं twenty five minutes to ten, twenty five minutes to ten कि टेन बजने में कितने मिनट हैं? ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब बी पार्ट लेते हैं। अब बी पार्ट में सबसे पहले ये देखना है हमें कि कितने बज चुके हैं। अब देखो ये फोर पर है, ये तो आवर हैंड है और ये क्या है? मिनट हैंड। ये कितनी है? मिनट हैंड। तो इसका मतलब थ्री तो बज चुकी, फोर तो कंप्लीट बजे नहीं है, तो इसमें क्या आ जाएगा? थ्री बज के फाइव टेन जा कितना होता है? फिफ्टी। तो थ्री और ये डॉट और ये कितने लगा दिए हमने? फिफ्टी लगा दिए। कितने लगा दिए बेटा? फिफ्टी। तो थ्री फिफ्टी दिखा दिया हमने। ठीक है, अच्छा उसके बाद ये फिफ्टी मिनट पास्ट थ्री क्या लिख देंगे? फिफ्टी मिनट्स पास्ट थ्री। या तीसरी तरह हम लिख सकते हैं कि देखो अब फोर बजने में कितने मिनट है? फाइव और टेन, तो हम क्या लिखेंगे? Ten minutes to four, ten minutes to four, कि फोर बजने में कितने मिनट है? टेन मिनट्स बाकी है। ठीक है, सी पार्ट है ना जी बेटा। देखो अब देखो इसमें क्या है, ये कितने सिक्स से ऊपर जा रही है, सेवन के नज़दीक है। ये क्या है? आवर हैंड। ये क्या है? मिनट हैंड। तो इसका मतलब सिक्स बज के कितने मिनट हो गए हैं? सिक्स बज के कितने मिनट हो गए? टेन पर है लगभग, तो टेन तक फाइव की टेन से कितना होता है? फिफ्टी।
अब देखिए फाइव टेन से फिफ्टी होता है, लेकिन आप क्या देख रहे हो कि इसमें जो मिनट हैंड की जो सुई है ये ये कंप्लीट टेन पर नहीं है, थोड़ी सी नीचे है, मतलब फिफ्टी होता है फाइव टेन जा, तो उससे एक कम लो थोड़ा सा, तो कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन। तो इसको लिख सकते हैं हम सिक्स, दो डॉट लगा दिए फोर्टी नाइन, ठीक है बेटा। ये क्या लिख दिया हमने नाइन, यह लिख देंगे forty nine minutes past, forty nine minutes past six, ठीक है, ये लिख सकते हैं हम इसको। अच्छा, या हम क्या कह सकते हैं, अब देखो फोर्टी नाइन है तो इसका मतलब क्या होगा, इलेवन मिनट है सेवन बजने में, तो क्या कहेंगे eleven minutes, eleven minutes to seven, ठीक है, ये होगा। अब देखिए डी पार्ट, डी पार्ट में क्या है, इसमें क्या देख रहे हो आप, ये तो क्या है हमारी आवर हैंड है, ये क्या है मिनट हैंड है। तो देखो इसमें ये सेवन से थोड़ी सी नीचे है, मतलब कितना टाइम लग रहा है, देखो यहाँ तो थर्टी फाइव हो जाता, इससे थोड़ा सा है तो थर्टी थ्री सा लग रहा है इसमें, तो इसमें लिख सकते हैं नाइन, दो डॉट लगाए हमने और ये थर्टी थ्री, ठीक है। तो इसका मतलब क्या लिख सकते हैं हम, इसमें लिख सकते हैं thirty three minutes past nine, क्या लिख सकते हैं thirty three minutes past nine, क्या लिख सकते हैं thirty three minutes past nine. या हम क्या कह सकते हैं, इसमें देखो ये कितने हो गए, थर्टी थ्री हो गए। अब टोटल एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी होते हैं ना। अब सिक्सटी में से थर्टी थ्री माइनस कर लो तो ये कितना बच गया, सेवन बच गया, और फाइव में से थ्री गया टू, तो ट्वेंटी सेवन मिनट है किसमें, टेन बजने में। या हम लिख सकते हैं twenty seven minutes, twenty seven minutes to ten, ठीक है बेटा। तो इस तरह से हम अलग अलग थ्री टाइप से हम टाइम लिख सकते हैं। I think आपको क्लियर हो गया होगा सेकंड क्वेश्चन भी। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। कहते हैं the hour hand of the clock has been drawn. कहता है कि आवर हैंड ड्रॉ की गई है। Draw the minute hand to show the correct time. सही टाइम के लिए हमें ड्रॉ करनी है, क्या ड्रॉ करनी है, मिनट हैंड ड्रॉ करनी है। तो जो ये क्लॉक दी गई है इसमें देखो, इसमें क्या आता है, आवर हैंड है और मिनट हैंड नहीं है, तो उसको हमें ड्रॉ करना है। अब देखो बेटा इसमें क्या कह रहा है कि टू ट्वेंटी, क्या कह रखा है टू ट्वेंटी, तो इसका मतलब टू तो टू से आगे है ना ये आवर हैंड, मिनट हैंड कहाँ पर होगी, फाइव फोर जा क्या होता है ट्वेंटी होता है ना, तो इसका मतलब जो मिनट हैंड है वो कहाँ पर होगी, फोर पर। तो ये ड्रॉ कर दी हमने मिनट हैंड। क्लियर हुआ बेटा।
यस, अब इसमें है three twenty eight, three twenty eight, तो देखो फाइव सिक्स जा कितना होता है, थर्टी होता है, ठीक है। अब ये ट्वेंटी, ये कितने हो गए, ट्वेंटी फाइव हो गए, ट्वेंटी फाइव से थ्री आगे, तो इसका मतलब इसको थोड़ा सा यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, थ्री ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। अब इसमें है फोर ट्वेंटी फाइव, ये फाइव की टेबल का मिल जाए तो सीधा ही फाइव की टेबल पढ़ लिया करो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव पर होनी चाहिए। तो इसमें जो मिनट हैंड है वो कहाँ पर होगी बेटा, फाइव पर होगी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्या है, इसमें देखिए five forty nine, forty nine, तो देखो फिफ्टी के नज़दीक है ना ये, तो फाइव टेन या फिफ्टी होता है, यहाँ पर होनी चाहिए, लेकिन थोड़ी सी इसको नीचे दिखाएंगे, थोड़ी सी नीचे, क्योंकि फोर्टी नाइन दिखाना है ना हमने, तो ये यहाँ पर होगी, तो ये हो जाएंगे फाइव फोर्टी नाइन, ठीक है। तो इसमें क्या गिवन था कि भाई टाइम गिवन था और उसको हमने मिन आवर हैंड भी दे रखी थी और उसमें क्या शो कर दी बेटा, हमने मिनट हैंड शो कर दी। क्या शो कर दी, मिनट हैंड। ये समझ में आया ना बेटा कि किस तरह से करवाया। जैसे क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, इसमें आवर हैंड दे रखी थी, मिनट हैंड टू ट्वेंटी है तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, सीधा ही हो गए है। ये थ्री ट्वेंटी एट है तो थर्टी के नज़दीक होगी, तो आवर हैंड, ये मिनट हैंड हमने यहाँ बना दी, ठीक है। उसके बाद सी पार्ट में ये कितना है, फोर ट्वेंटी फाइव है ना, तो इसमें क्या कर दिया हमने, फाइव की टेबल, ये फाइव की टेबल फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो जो हमारी मिनट हैंड है वो किस पर होगी, फाइव पर होगी। इस तरह फोर्टी नाइन है तो फिफ्टी के नज़दीक है ना, तो ये जो हमारी आवर हैंड है वो कहाँ पर होगी, इसके टेन के नज़दीक होगी। फाइव टेन से फिफ्टी होता है ना, फिफ्टी होता है ना, तो फोर्टी नाइन है, तो फोर्टी नाइन है तो इसके नज़दीक सी होगी, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव फोर्टी नाइन हो गया, ठीक है। समझ में आया बेटा कि किस तरह से करते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट है देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए क्या है, इसमें कहता है कि फिल इन the blanks. अब इसमें क्या है, फिल इन the blanks, इसमें क्या कह रहा है कि फोर्टी एट मिनट पास्ट सिक्स, मतलब सिक्स बज के फोर्टी एट मिनट हो गए हैं। सिक्स बज के कितने हो गए, फोर्टी एट मिनट। तो देखो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी, इसमें फोर्टी एट माइनस करना, ये टू और ये कितना बज जाएगा, वन। तो इसका मतलब सेवन बजने में कितने मिनट है, ट्वेल्व। तो हम इसमें ट्वेल्व मिनट्स टू क्या लिख सकते हैं, सेवन, ठीक है। अच्छा जी, अब देखिए बी पार्ट, बी पार्ट में क्या है, fifty two minute past ten, कि टेन बज के कितने मिनट हो गए हैं, फिफ्टी टू हो गए हैं। तो इसमें कहता है कि इतने मिनट्स टू ये, तो कहता है कि fifty two minutes past ten, कि टेन बज के, तो इसका मतलब ग्यारह बजने में कितने मिनट है, एट मिनट है। कितने मिनट है, एट मिनट है, क्योंकि सिक्सटी में से फिफ्टी टू माइनस करेंगे तो कितना बजेगा, एट बजेगा। तो क्या कह सकते हैं, एट मिनट्स टू इलेवन, क्योंकि टेन बज के फिफ्टी टू मिनट हो गए हैं, तो इसका मतलब इलेवन बजने वाले हैं, और उसके बजने में कितने मिनट है, एट मिनट बाकी है। नेक्स्ट है क्वार्टर टू टेन क्या लिखा है? क्वार्टर टू टेन इसका मतलब है टेन बज, बजने में कितने मिनट है? फिफ्टीन मिनट है। तो इसमें क्या लिख सकते हैं? क्वार्टर टू टेन का मतलब है fifteen minutes to ten. Quarter का मतलब क्या होता है कि जिसके आगे किसी भी टाइम के आगे अगर क्वार्टर लिखा लिखा है बेटा तो इसका मतलब अगर क्वार्टर टू है तो उसके बजने में फिफ्टीन मिनट है तो इसमें क्वार्टर टू टेन है तो fifteen minutes to ten. Clear? Next है डी पार्ट। अब डी पार्ट में क्या है? नाइन मिनट्स टू इलेवन। क्या कहता है कि नाइन मिनट्स टू इलेवन, तो इसका मतलब क्या है कि इलेवन बजने में कितने मिनट है? नाइन है। तो सिक्सटी में से नाइन माइनस करो, देखो ये कितना बच गया? वन, और ये कितना? फिफ्टी। तो इसका मतलब फिफ्टी वन पास्ट हो गए हैं कितने से? Fifty one minutes past ten. ठीक है बेटा, तो इसमें क्या हो जाएगा? Fifty one minutes past ten कि इससे टेन बज के कितने मिनट हो गए हैं? फिफ्टी वन हो गए, तभी तो नाइन बजने में कितने मिनट है? इलेवन मिनट बाकी हैं। ठीक है बेटा, तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको क्या प्रैक्टिस करवाई है कि एक्सरसाइज की है, बिल्कुल जो सिंपल टाइम देखते हैं किस तरह से हमने इस एक्सरसाइज में थ्री टाइम थ्री टाइप से टाइम देखना बताया है और उसके बेस पे जो भी एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन थे वो बिल्कुल इजी से इजी वे में मैंने आपको करवाए हैं। तो नेक्स्ट लेते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस एक्सरसाइज। तो इस तरह बेटा टाइम के ऊपर जो एक्सरसाइज थी वो बिल्कुल सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट वे में मैंने आप लोगों को करवाने की कोशिश की है एंड आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अच्छे समझ में आ गई है तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।